दोस्तों, आप सामने देख सकते हैं पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये TDS cut गया है, जो कि कटा है पीएफ जब निकाला जा रहा था फिफ्टीन जी फॉर्म नहीं भरा गया। अगर आपका भी TDS cut गया हो, चाहे पीएफ में कटा हो, सैलरी में कटा हो या किसी और सेक्शन में कटा हो, आपको कैसे Refund लेना होता है इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं प्रैक्टिकली। मैं इनकी ITR फाइल करूंगा, आप देख सकते हैं क्या-क्या स्टेप्स आपको फॉलो करने होते हैं। साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होते हैं जो आपको ITR भरने से पहले इकट्ठे करना ज़रूरी है। चलिए पहले मैं थोड़ा आपको अपने बारे में बता देता हूँ। मेरा नाम सागर है, मैं PF consultant हूँ। जो यहाँ आप देखने जा रहे हो ये पीएफ से TDS कटा, इसलिए मैं यहाँ पे पीएफ से रिलेटेड बता रहा हूँ। इसके अलावा मुझे ITR का काम आता है क्योंकि मैं इनकम टैक्स की पढ़ाई मैंने की है, इनकम टैक्स की पढ़ाई की है, ITR फाइल करता हूं, तो आप इस वीडियो पे भरोसा कर सकते हैं। हम क्या जानना चाह रहे हैं, हम ये जानना चाह रहे हैं कि भाई साहब हमारा जो TDS cut गया हम उसे वापस कैसे लेंगे। इसको समझने के लिए थोड़ा TDS को समझ लीजिए। TDS का मतलब होता है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, मतलब कुछ पैसा आपका काट लिया गया है। अगर आपको ऐसा लगता है कि पूरे साल के दौरान आपकी जो टोटल इनकम है वो टैक्सेबल दायरे में नहीं आती है, तो आप इस 10% TDS को वापस ले सकते हैं। इसको वापस लेने के लिए आप ITR भरते हैं। अभी जो हमारा ITR भरने का समय चल रहा है वो चल रहा है तेईस चौबीस साल का, और ये इस, इस साल में 31 जुलाई 2024 तक का हमारे पास समय है। अगर आपका भी इस समय के दौरान TDS कटा हो तो अभी आप ज़रूर से जर, इस तारीख से पहले ज़रूर अपना ITR भर लीजिए ताकि आपको Refund आपका मिल जाए। कितने दिन में मिल जाता है? हफ्ते भर से महीना दो महीना लग सकता है, लेकिन अगर ज़्यादा लेट करेंगे तो पीएफ वाले उसके ऊपर ब्याज देते हैं। ठीक है, तो हम आपको दिखा देते हैं कैसे ITR भरना होता है। आपने ये देख लिया है कि मेरा अट्ठावन हज़ार चार सौ रुपये मैंने पीएफ से निकाले थे। कब निकाले थे? उनतीस फरवरी 2024 को। तो फरवरी में कटा, ठीक है, मार्च ख़त्म हो गया, अब हमारा जुलाई आ, मतलब अभी 21 जून है, मैं 21 जून को ये आ, वीडियो बना रहा हूँ। मैं अभी ITR फाइल करूँगा और ITR फाइल करने के हफ्ते 10 दिन में ये हमारा Refund आ जाएगा। ठीक है, आ जाना चाहिए। अगर लेट हुआ तो इनकम टैक्स वालों को ब्याज देना पड़ेगा। तो मैं आपके सामने रिटर्न फाइल करने का सारा प्रोसेस दिखा रहा हूँ। इनकम टैक्स, इनकम टैक्स आप वेबसाइट खोल लेंगे। ये वेबसाइट खोल ली, लॉगिन पे गए। लॉगिन पे जाने के बाद आप अपना पैन नंबर डालेंगे। अगर सपोज आप भूल चुके हैं तो आप यहाँ पहले पैन नंबर डालेंगे, कंटिन्यू करेंगे, उसके बाद आपको फॉरगेट पासवर्ड नज़र आएगा। बाहर ही आप फॉरगेट पासवर्ड मत ढूंढने लगिएगा, ठीक है। फिर आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करके आपके सामने कुछ इस तरह से खुल जाएगा। एक चीज़ का ध्यान रखना भाई, बैंक अकाउंट अपडेट होना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत बार हम सारी डिटेल सही कर देते हैं, लेकिन क्योंकि हमने बैंक डिटेल सही नहीं भरा होता है तो हमारा Refund हमें नहीं मिलता है, और अगर Refund नहीं मिलेगा तो फिर सारा फ़ायदा ही क्या फिर ITR भरने का।
ठीक है, तो ITR में ना केवल आपको पीएफ के जो अभी आपका TDS कटा है उसके बारे में जानकारी देनी होगी, salary, rent income, PGBP, capital gain, ठीक है, कोई एफडी का इंटरेस्ट है या फिर कोई और इनकम जो आप दिखाना चाहते हैं, जितनी इनकम दुनिया भर की होती है आप सारी दिखा सकते हैं। आपका मतलब कोई भी इनकम है वो आपको छुपानी नहीं है। वैसे इनकम टैक्स को भी पता रहता है कि आपकी क्या-क्या इनकम है। इस देखने के लिए ई फाइलिंग पे जाना है, ई फाइलिंग ITR, और उसके बाद एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट पे जाना है। यहाँ पे जब आप टच करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट, साल आपका सिलेक्टेड है तेईस चौबीस, AIS पे गए आप, नीचे गए, यहाँ दिखा रहा है कि भाई साहब आपका जो है ना ये TDS कटा है, TDS कटा है, ठीक है। इसके साथ में अगर आपने कोई एडवांस टैक्स दिया है वो यहाँ आएगा। अदर इन्फॉर्मेशन जैसे शेयर की खरीद परचेज यहाँ पे या फिर यहाँ पे नज़र आ सकती है। स्पेसिफाइड फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, ठीक है। तो अगर आप मान लो बहुत सारा कैश जमा कर रहे हो बैंक में, तो बैंक वाले जो है इनकम टैक्स को बता देते हैं और तब यहाँ पे आपको SFT में नज़र आएगा। SFT मतलब स्पेसिफाइड फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, ठीक है। या फिर मान लो आप क्रेडिट कार्ड का बहुत इस्तेमाल कर रहे हो, 20-25 लाख रुपए का आपने क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर लिया तो भी बता देगा। आपने लग्जरी गाड़ी ली है तो भी बता देगा। आपने फॉरेन ट्रिप की है तो भी बता देगा। मतलब इनकम टैक्स अलग-अलग जगह से आपका डाटा कलेक्ट करता है और फिर देखता है भाई तूने ITR में बताया कि नहीं बताया, आपने जो है अपना क्रेडिट कार्ड तो बहुत इस्तेमाल किया लेकिन इतने पैसे कहाँ से आए। जब इनकम आएगी तभी तो आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करोगे ना, खर्चा तो तभी करोगे जब इनकम होगी। तो अगर आपकी इनकम आपने नहीं दिखाई और खर्चा कर दिया 20 लाख, तो फटाक से आपको नोटिस आ जाएगा कि भाई साहब आपने 20 लाख का खर्चा किया है, ITR में आप दिखा रहे हो कि मेरी 2 लाख इनकम है, या फिर ITR आपने भरी ही नहीं, तो फिर आपके ऊपर नोटिस आ जाएगा और फिर आपको ब्याज समेत भरना पड़ेगा। तो अच्छा रहेगा अगर आप बहुत ज़्यादा कोई मतलब आपके ऐसा लगे कि भाई मैं तो 7 लाख से ऊपर कमा रहा हूँ, तो आपको ITR भरनी चाहिए। 7 लाख करीब मैं एक रफ आइडिया कह रहा हूँ, सात साढ़े सात लाख तक आपका टैक्स नहीं लगता है। तो आप न्यू टैक्स रिजीम के अंदर ये सुविधा ज़रूर उठा सकते हैं कि आप अपना ITR भर सकते हैं। अब हमने ये, ये समझ लिया भाई हमारा इतना टैक्स कट रहा है। अब जिसका मैं अभी ITR भर रहा हूँ उनका केस सिंपल वाला है, सिंपल वाला केस है, उसमें हमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। और अभी हम क्या करेंगे, अभी हम सिंपल धड़ल्ले से फॉर्म भरते जाएंगे। मेरे को ज़्यादा जानकारियाँ नहीं दी गई हैं तो मैं यहाँ पे फाइल नाउ पे जाता हूँ, ऑनलाइन पे जाता हूँ, कंटिन्यू पे करता हूँ, फ्रेश मैं फाइल कर रहा हूँ, फ्रेश फाइल करके इंडिविजुअल पे जा रहा हूँ, कंटिन्यू कर रहा हूँ। ITR 1, जब आप ITR 1 सेलेक्ट करेंगे तो ITR 1 सेलेक्ट करने पे हम यहाँ पे दिख रहा है हमें कि भाई क्या-क्या चीज़ें हमें ITR 1 के अंदर कवर होती हैं। कह रहा है भाई आपकी सैलरी से इनकम हो, एक हाउस प्रॉपर्टी से इनकम हो, अदर सोर्स से इनकम हो, एग्रीकल्चर इनकम हो 5000 तक, तब आप ITR 1 भर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ ITR 1 भरने जा रहे हैं, 1 2 3 कह रहा है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे मैं अदर रीजन से यहाँ भर रहा हूँ। अदर रीजन से भरने के बाद यहाँ देखो, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ कह रहा है कि जो हम, हमारा, जैसे उन्होंने टैक्स काटा हुआ है, जनरली यहाँ टैक्स अपने आप ही डिटेल आ जाती है। अभी इनके सिस्टम में कुछ खराबी है, जो इन्हें पता है कि आपका टैक्स काटा गया है वो इन्फॉर्मेशन इस जगह पे नहीं आ रही, तो ये कह रहे हैं भाई खुद भरना हो तो खुद भर लेना एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट से देखकर, ठीक है। तो हमने तो देख लिया एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट में हमारा TDS कटा है। अब मैं क्या करूंगा, पहले मेरे को फर्स्ट स्टेप करना है, फिर सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ। पहले वाला कंप्लीट होगा तो सेकंड खुलेगा, सेकंड कंप्लीट होगा तो थर्ड खुलेगा। अब फटाफट से यहाँ पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे गए, यहाँ पे हमें बोल रहा है कि भाई साहब एम्प्लॉयमेंट के बारे में बताइए, तो हमें यहाँ अदर सेलेक्ट कर लेना है। अदर सेलेक्ट करने के बाद हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा बैंक हमारा लगा हुआ है, हम कंटिन्यू करते हैं। हमारा पहला भर गया, उसके बाद ग्रॉस टोटल इनकम पे गए, यहाँ हमने यहाँ स्किप कर दिया। यहाँ मैं ज़्यादा कुछ भर नहीं रहा हूँ, तो आप जो अगर आपका कुछ खास डिटेल हो वो आप अपने अकॉर्डिंग भर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल सा रिटर्न भर रहा हूँ जिसमें मैं कोई ज़्यादा हिसाब लगाने वाला नहीं हूँ, ठीक है। एक लाख अस्सी हज़ार रुपये यहाँ मैं भर देता हूँ। चलो एक लाख अस्सी हज़ार हमने भर दिया, ठीक है। पचास हज़ार की मेरी डिडक्शन हो गई, ये स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हज़ार, एक लाख तीस हज़ार यहाँ आ गया। एक लाख तीस हज़ार आने के बाद अब मैं नीचे जा रहा हूँ, सेव कर दिया मैंने। सेव करने के बाद ये हमें बार बार ऊपर क्यों ला रहा है, कुछ रह गया क्या ऊपर? नहीं रह रहा हुआ तो हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा है, हम इसे प्रोसीड करेंगे, ठीक है। फिर हमारा ग्रॉस टोटल इनकम हो गया। अब हम डिडक्शंस के अंदर जाएंगे, डिडक्शंस हम कुछ भी नहीं करेंगे, हमने कुछ इनकम ही नहीं दिखाई है, डिडक्शन क्या दिखाएंगे। वैसे कई तरह की डिडक्शंस होती है, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं tax on saving bank account, ये भी हमारा डिडक्शन का पार्ट होता है। आप अपनी ITR जल्दी से जल्दी भर देना, वरना क्या होता है रिटर्न फाइलिंग जब लास्ट डेज आ जाती है ना तो फिर वहाँ पे आपका नहीं भर पाता है। डिडक्शंस हमारी ज़ीरो हो गई। टैक्स पेड की बात करते हैं तो देखो जनरली यहाँ पे अपने आप ही TDS अगर कहीं कहीं कटा होता है अपने आप ही यहाँ लिख के आ जाता है, ठीक है। अभी नहीं आ रहा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे टच करेंगे, ऐड करेंगे, ऐड करके हमारा टेन नंबर डालने के लिए कहा जा रहा है। टेन नंबर हमारा यहाँ पे है, ये टेन नंबर हो गया, ये वाला नहीं है I think हमारा टेन नंबर, हाँ चलिए ठीक है, हमारा ये टेन नंबर हो गया। अब हाँ ठीक है, टेन नंबर हो गया, ये हमने टेन नंबर डाल दिया। हमें नाम डालना है, नाम हमने ये यहाँ से कॉपी कर लिया, नाम हमने डाल दिया। अट्ठावन हज़ार चार सौ हमारी इनकम थी, अट्ठावन हज़ार चार सौ हमने डाल दिया, फाइव एट फोर ज़ीरो हमने डाल दिया, फाइव एट फोर ज़ीरो हमने डाल दिया। ये हमारा TDS कटा है उसकी बात हो रही है।
ठीक है, हमने ओके कर दिया। ओके करने के बाद टैक्स पेड आ गया, हमने इतना टैक्स पे किया है ये हमने दिखा दिया। टैक्स लाइबिलिटी की बात करें तो टैक्स लाइबिलिटी हमारी कोई बनेगी नहीं, ये अपने आप ही फॉर्मूला कैलकुलेट कर रहा है भाई कितनी कितनी इनकम दिखाई है उसके हिसाब से कितना बन रहा है, इनकम टैक्स अपने आप ही कैलकुलेट कर रहा है। ठीक है, तो हमें यहाँ कुछ नहीं करना है, हमारा यहाँ पे दिखा दिया कि भैया आपको पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये का Refund जो है मिलेगा। यहाँ हमने जो फॉर्म भरा है ये फॉर्म इसने दिखा दिया कि आपका इतना इतना जो जो आपने भरा है वो आप देख लो। ठीक है, उसके बाद आपकी I T R one दिखा रहा है कि भाई आपका कोई भी एरर नहीं मिला है। अगर आपने कोई चीज़ गलत भरी तो आपको एरर दिखा देगा। उसके बाद हम वैलिडेट पे जा रहे हैं, वैलिडेट पे हम गए। वैलिडेट पे जाने के बाद अब हमें यहाँ पे कह रहा है भाई कैसे आपको वेरीफाई करना है। ई वेरीफाई नाउ पे गए हम, कंटिन्यू कर दिया हमने। कह रहा है भाई किस तरह से आपको ओटीपी चाहिए, हमें हमेशा आधार ओटीपी वाला सिस्टम फॉलो करना है। हम गेट आधार ओटीपी करते हैं। अभी ये चक्कर है कि एक बार में नहीं आएगा, इसे दो तीन बार करना पड़ेगा। अगर आपको ITR return भरवानी हो तो आप मेरे से फाइल करवा सकते हैं। ये हमारी बिल्कुल नील वाली रिटर्न थी कि कुछ भी नहीं है, हमारा जो बस TDS cut गया है वो हमें चाहिए। अगर आपको प्रॉपर तरीके से भरवानी हो तो बहुत चीज़ें बताने की होती है, जैसे आपकी सैलरी, आपकी एफडी का इंटरेस्ट, आपके बैंक का इंटरेस्ट, और अगर हाउस प्रॉपर्टी इनकम है, अगर कोई कैपिटल गेन है, अगर बिजनेस इनकम है, अगर प्रोफेशनल रिसीट्स हैं, सारी चीज़ें देखकर ही हम डिसाइड करते हैं कि आपकी जो है पूरी साल की इनकम कितनी है। कॉम्प्लिकेशंस बहुत सारी हो सकती हैं। इनकम टैक्स एक बहुत बड़ा और बहुत ही कॉम्प्लेक्स कानून है और उस कॉम्प्लेक्स कानून में एक एक सेक्शन में बहुत ध्यान से चीज़ों को समझ के करना होता है। सीखना चाहें सिंपल ITR मैं आपको ज़रूर से सिखा सकता हूँ, बिज़नेस वाली मैं आपको नहीं सिखा पाऊँगा क्योंकि उसमें पूरा इनकम टैक्स का कानून आपको जानकारी होनी चाहिए, पूरा कानून आपको कंठस्थ होना चाहिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।